दोस्तों, सबसे पहले आप बैंक स्टेटमेंट देख लो। हमें जो है ट्रू बैलेंस के तरफ से पूरे 1 lakh रुपए का loan मिल रहा था, जिसमें से मैंने बीस हज़ार रुपये अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। आपके सामने दोस्तों लाइव प्रूफ है। और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, 1 lakh रुपए पूरे 12 महीने के लिए हमें ट्रू बैलेंस से मिल रहे हैं। और ये loan आपको भी मिल जाता है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर salaried and self employ, student and housewife सभी के लिए यहाँ पर पूरे 1 lakh रुपए तक की क्रेडिट लिमिट मिल रही है। तो दोस्तों अगर आपको भी इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत है, बहुत सारी loan app जाकर आपने loan के लिए ट्राई किया है, loan आपको नहीं मिला है, तो इसकी सबसे बड़ी मिस्टेक है दोस्तों आपके सामने, आपके द्वारा जो यहाँ पर जानकारी दी जाती है उसमें तीन बहुत बड़ी मिस्टेक आप करते हो। ये कौन-कौन सी मिस्टेक है जो आप करते हो, अगर एक बार आप ये समझ गए तो आप बैड सिबिल पर भी, बैड सिबिल पर भी आप मैक्सिमम loan ले सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में जब मैं आपको Loan Apply करके दिखाऊंगा, लाइव प्रूफ यहाँ पर मैं आपको Loan Apply करके दिखाऊंगा, तो उसमें मैं ये बताने वाला हूँ आपको कि भी कौन सी जगह आपको क्या काम करना है, क्योंकि अभी आप अपनी मर्जी से कुछ भी डाल दे रहे हैं और कुछ भी डालने की वजह से दोस्तों आपका जो loan का अमाउंट है, या तो आपको बहुत छोटा loan मिल रहा है या आपको जो loan मिल भी रहा है वो काफ़ी कॉस्टली है, उस पर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा पड़ रहा है। तो देखो अपने दिमाग से कुछ काम करो और जो तरीका मैं आपको बताऊं उस तरीके से अगर आप, ठीक है, डिटेल को फिल अप करेंगे, डिटेल डालेंगे तो गारंटी आपको 1 lakh रुपए तक का पूरा loan मिल जाएगा अगर आपको इमरजेंसी में पैसों की जरूरत है। अब इस loan को अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में आपको डायरेक्ट लिंक मिलेगा। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे सीधे पहुंच जाएंगे प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर पहुंचने के बाद आपके सामने इस ऐप की रेटिंग देखने को मिलेगी 4.4 की 5 में से 16 lakh लोगों ने इसको रिव्यू किया है और फ-, 5 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड किया है। नाम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा true balance personal loan app. तो आज की इस वीडियो में ट्रू बैलेंस से personal loan Kaise लेते हैं वो भी पूरे 1 lakh रुपए तक का कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं और जो आप मिस्टेक करते हैं वहां पर हिडन तरीके बताने वाला हूं। तो दोस्तों आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप ओपन पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपसे SMS, device information, user information, location और कैमरे की परमिशन मांगी जाएगी। यहाँ पर सिंपल आपको देखने को मिलेगा एग्री एंड कंटिन्यू। आप एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, कस्टमर कंसेंट। अब यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे ये पांच ऑप्शन। सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है I agree to all. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये सारे के सारे जो ऑप्शन है दोस्तों एक साथ सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे यहाँ पर परमिशन पूछी जाती है, वाइल यूजिंग this app पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अलाउ अलाउ पर क्लिक करके परमिशन को अलाउ कर देंगे। अब आपके सामने यहाँ पर दोस्तों loan की डिटेल बताई जाती है। सबसे पहले देख लें, यहाँ पर आपको तीन तरीके से loan मिलते हैं। पहला तरीका है दोस्तों कैश loan. अब यहाँ पर आप कैश loan ले सकते हैं 5 मिनट के अंदर, जो कि आपको 5,000 से लेकर 1 lakh रुपए के बीच मिलता है और जिसका ब्याज रहता है, जो शुरुआत होती है वो 2.4% से होती है। तो आप ये मानकर चलें कि इसी रेट पर 2.4% पर ही आपको 1 lakh रुपए तक का loan मिल जाता है लगभग। और इसकी जो रीपेमेंट है वो 3 से लेकर 12 महीने के बीच आप कर सकते हैं और प्रोसेसिंग फीस लगती है 0 से लेकर 15% के बीच। तो जब आप loan के लिए अप्लाई करेंगे कितनी प्रोसेसिंग फीस पड़ रही है, कितना इंटरेस्ट पड़ रहा है, वो तभी आपको देखने को मिलेगा।
दूसरा loan है दोस्तों लेवल अप loan, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। लेवल अप loan में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये का loan मिल जाता है और इसका जो मंथली इंटरेस्ट है two point four percent start होता है और ये आपको तीन महीने के लिए मिलता है और इसका भी प्रोसेसिंग फीस जीरो से लेकर पंद्रह परसेंट के बीच है। लास्ट में आपको देखने को मिलेगा welcome loan. ये welcome loan आप जैसे ही अपने ऐप में जाएंगे, केवाईसी कंप्लीट करेंगे, वैसे ही आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर भी आपको एक हज़ार से लेकर छः हज़ार रुपये का loan मिल जाता है और यहाँ से एक से लेकर छः हज़ार रुपये आप इंस्टेंट अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। इसका जो ब्याज है वो छः परसेंट से शुरू होता है और रिपेमेंट का टेन्योर बासठ दिन का होता है। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर दस परसेंट तक जाती है मैक्सिमम। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो सबसे शानदार loan है वो कैश loan है और कैश loan को ही हम अप्लाई करके देखने वाले हैं। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जाता है चूज लैंग्वेज। अब आप इस ऐप को कौन सी लैंग्वेज में यूज करना चाहते हैं, चलाना चाहते हैं, इंग्लिश, हिंदी, मराठी, तेलुगु, बांग्ला वगैरह, अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट करके स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आपके मोबाइल में जो भी जीमेल आईडी है वो देखने को मिल जाती है, यहाँ पर इसको स्किप कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, यहाँ पर रजिस्टर्ड और लॉगिन। अब दोस्तों यहाँ पर आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालेंगे और मिस्टेक नंबर वन, देखो यहाँ पर आप अपना वही मोबाइल नंबर डालें जो आपके बैंक से लिंक हो और इसके साथ साथ जो आपके आधार कार्ड से लिंक हो। तो अगर आप ये सारे स्टेप कंप्लीट करके चलेंगे तो गारंटी यहाँ पर आपको loan मिलेगा। तो यहाँ पर आपको दोस्तों अपना मोबाइल नंबर डालना है एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे एंड कंफर्म पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ओटीपी वेरीफाई हो चुका है, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने आता है यहाँ पर पासवर्ड बनाने के लिए। अब आप यहाँ पर आठ से लेकर सोलह कैरेक्टर का कोई भी एक पासवर्ड बना लेंगे। पहले यहाँ पर टाइप करेंगे, उसके बाद नीचे टाइप करेंगे एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे दो ऑप्शन, दोनों जगह टिक लगाएंगे, एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने ये वाला इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको बताया जाता है कि भाई अब आपकी जो है केवाईसी का वेरिफिकेशन होगा। एक बार आप यहाँ पर केवाईसी करेंगे और लाइफ टाइम दोस्तों यहाँ से आप जो है loan ले सकते हैं, पैसे ले सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया है कि एक मिनट के अंदर एक lakh रुपए तक का loan मिल जाएगा। क्विक इंस्टेंट अप्रूवल है, नो हिडन चार्ज है, full digital process hundred percent paperless होने वाला है। नीचे आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन कि भाई आपको केवाईसी करने के लिए पैन कार्ड और आधार कार्ड देना है। उसके बाद आपका loan का ऑफर आएगा और उस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये को यहाँ पर पैन कार्ड आधार कार्ड के अलावा आपको कुछ देने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आई ऑथोराइज्ड बैलेंस जीरो पर क्लिक करके प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब आपसे पूछा जाता है कि भाई केवाईसी करने के लिए यहाँ पर आपको दो लैंग्वेज देखने को मिलती हैं, इंग्लिश एंड हिंदी। इनमें से कोई एक लैंग्वेज को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपके सामने आता है दोस्तों यहाँ पर पैन नंबर। अब दोस्तों आपका जो भी पैन नंबर है, पैन नंबर को यहाँ पर डालेंगे या पैन कार्ड को स्कैन कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने आता है डेट ऑफ बर्थ, आपकी जो भी पैन कार्ड पर डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर डालेंगे, कैलेंडर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डालकर वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद दोस्तों आता है कि कंप्लीट यूजिंग केवाईसी, मतलब अभी तक हमने पैन कार्ड दिया है, कंप्लीट केवाईसी करने के लिए हमें आधार कार्ड और देना पड़ेगा। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे रीडायरेक्टिंग हो जाती है। अब आपको यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर डालना है या स्कैन पर क्लिक करके आधार कार्ड के फोटो आधार कार्ड की फ़ोटो खींचकर यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड का जो भी आधार कार्ड पर जो भी एड्रेस वगैरह होगा, डिटेल होगी, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेक बॉक्स, इस पर क्लिक करेंगे एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ट्रू बैलेंस की तरफ से दो प्रकार के loan यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। नंबर एक है दोस्तों कैश loan, जो कि आप पाँच हज़ार से लेकर 1 lakh रुपए तक का ले सकते हैं तीन से लेकर बारह महीने के लिए। और दूसरा loan देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर लेवल अप loan, जो कि आप एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये का ले सकते हैं तीन महीने के लिए। दोनों में क्या अंतर है सबसे पहले वो समझ लें। तो दोस्तों अगर आपका सिविल स्कोर जीरो है, ठीक है, अगर आपका सिविल स्कोर जीरो है और आपकी बिल्कुल भी इनकम नहीं है, आप जो हैं अगर स्टूडेंट वगैरह हैं, हाउसवाइफ वगैरह हैं, तो आप नीचे वाले पर क्लिक कर सकते हैं। या आप किसी भी कैटेगरी में आते हैं, आपका सिविल स्कोर बिल्कुल जीरो है, नीचे वाले पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर जीरो सिविल जीरो इनकम के आधार पर आपको तीस हज़ार रुपये का loan मिल जाता है। अभी आप देखेंगे मेरे को बताया गया है कि भाई यहाँ पर आप पूरे बीस हज़ार रुपये तक का loan ले सकते हैं, ठीक है। अब loan का ऑप्शन कहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ पर एक ऑप्शन है, यहाँ पर देखेंगे गेट अ loan, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप कम से कम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये का loan ले सकते हैं। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इनका जो मंथली ब्याज है वो चार परसेंट से शुरू होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टेन्योर, यहाँ पर आप टेन्योर देख सकते हैं। आपको एक दो तीन महीने के लिए, तीन महीने के लिए यहाँ पर loan मिल रहा है। इस loan को लेने के लिए आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना होगा। तो भाई ये तो उस कंडीशन में है, ठीक है, जब आपका जो सिविल स्कोर है जीरो है और आपकी इनकम भी जीरो है। दोस्तों मैं आपको यही बोलूंगा कि भाई आप यहाँ से loan ना लें, क्योंकि यहाँ पर आपका जो ब्याज है वो चार परसेंट से शुरू हो रहा है, मतलब काफ़ी कॉस्टली है। तो ऐसे में अगर आपको पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से ज़्यादा का loan लेना है, देखो सबसे पहले समझें, अगर आपको एक से लेकर तीन हज़ार चार हज़ार के बीच loan लेना है यहाँ पर ले सकते हो। पर अगर आपको loan लेना है पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से ज़्यादा है, ऊपर वाले पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर loan लेने का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि भाई यहाँ पर आपका जो ब्याज है वो आपको लगता है सिर्फ और सिर्फ टू पॉइंट फोर परसेंट, आपके सामने है two point four percent per month, ठीक है। आप यहाँ पर कितना loan ले सकते हैं, तो पाँच हज़ार रुपये ले सकते हैं आप, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार, पच्चीस हज़ार, इस तरीके से आप अपने हिसाब से जितना चाहें दोस्तों उतना loan ले सकते हैं। आपके सामने है 1 lakh रुपए तक, ठीक है। तो देखो मैं चाहूँ तो 1 lakh रुपए का loan ले सकता हूँ। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेलेक्ट टेन्योर, इसको क्लिक करूँगा और यहाँ पर हम कम से कम तीन महीने मैक्सिमम, ठीक है, उसके बाद छः महीने और उससे भी ज़्यादा बारह महीने के लिए loan ले सकते हैं, मतलब तीन से लेकर बारह महीने के लिए loan ले सकते हैं। और हमारा अगर बारह महीने का loan होगा 1 lakh रुपए का, तो हमारी जो ई एम आई पड़ेगी वो दस हज़ार चार सौ सात पड़ेगी, इस पर ब्याज पड़ेगा टू पॉइंट फोर परसेंट। ऐसे ही अगर हम यहाँ पर छः महीने के लिए loan लेंगे तो ब्याज हमारा सेम रहेगा, पर उन्नीस हज़ार चार सौ इक्यावन रुपये की ई एम आई आएगी, क्योंकि 1 lakh रुपये का loan है। ऐसे ही अगर मैं तीन महीने के लिए लेता हूँ तो भाई सैंतीस हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये की ई एम आई जाएगी। ऐसे ही आप देख सकते हो, आप यहाँ पर पाँच हज़ार का loan ले सकते हो पूरे बारह महीने के लिए, आपकी ई एम आई जाएगी पाँच सौ बीस रुपये पर मंथ, ठीक है। तो ये पूरी डिटेल है। अब मैं जो यहाँ पर Loan Apply करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों, वो आपको दिखाने वाला हूँ बीस हज़ार का। देखो मेरे को ज़्यादा loan की जरूरत नहीं है, पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई आप 1 lakh रुपए का loan ले लो, एक हज़ार का loan ले लो, loan लेने का सेम तरीका है। तो मेरे को बीस हज़ार की जरूरत है, 1 lakh की जरूरत नहीं है। मैं बीस हज़ार रुपये यहाँ पर अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। बीस हज़ार रुपये मैंने सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद टेन्योर देखने को मिलेगा, मैं यहाँ पर सिर्फ तीन महीने के लिए loan लूँगा।
तो बताया गया कि मैं तीन महीने के लिए मैं बीस हज़ार रुपये लूँगा तो मेरी ईएमआई जाएगी सात हज़ार पाँच सौ सत्रह रुपये, ब्याज होगा टू पॉइंट फोर परसेंट, टेन्योर यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके बाद मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा, जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा मेरे सामने ये वाला इंटरफेस आ गया। अब यहाँ पर क्या है दोस्तों कि what is your loan purpose, loan का जो पर्पस है वो क्या है वो बताना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे पर्पस देखने को मिलेंगे, ठीक है, जैसे क्या medical, business, house repair, salary delay, देरी से सैलरी है, एजुकेशन है, पर्सनल है। इसमें से आप किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है कि what your marital status, भाई आपकी शादी हुई है आपको ये बताना है। तो शादी हो चुकी है तो मैरिड पर क्लिक करेंगे, नहीं हुई है तो सिंगल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमसे पूछा जाता है कि केवाईसी हमारी हो रही है कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद हमसे पूछा जाता है कि भाई what your level of education, आप कितने पढ़े लिखे हैं। देखो बिलो टेंथ, ठीक है, अगर आप दसवीं से कम पढ़े लिखे हैं, मतलब दसवीं से कम पे पढ़े लिखे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और अगर आप दसवीं से ज़्यादा पढ़े लिखे हैं तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो मैं दोस्तों यहाँ पर आपको बता देता हूँ, मैंने बैचलर सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद है कि व्हाट्स योर हाउस टाइप, ठीक है। देखो भाई आपका जो घर है वो आपका अपना है तो फर्स्ट वाले पे क्लिक करेंगे। आप रेंट पर रहते हो रेंटेड पर क्लिक करेंगे, ठीक है। माता पिता का घर है पेरेंट्स पे क्लिक करेंगे। और आप किसी रिश्तेदार वगैरह में रखे यहाँ रहते हैं, रिलेटिव के यहाँ रहते हैं, रिलेटिव पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया था कुछ ऐसे टिप्स, ठीक है, जो कि आप हमेशा मिस्टेक करते हैं। तो भाई यहाँ पर ना अगर आपसे पूछा जाता है कि भाई आपका घर कैसा है, तो यहाँ पर आपको रेंट वगैरह नहीं बताना है, आपको सेल्फ ओन पर क्लिक करना है। अगर यहाँ पर आप सेल्फ बताएंगे तो इसका मतलब है कि आपका अपना घर है, कोई भी loan देने वाली कंपनी, ठीक है, वो सिक्योर हो जाती है कि यार बंदे के पास प्रॉपर्टी वगैरह है तो भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कल को इससे मुलाकात करनी है, मिलेंगे तो भाई इसके घर पर जाकर मिल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको हमेशा ध्यान देना है। दूसरा है do you have a job, आप कैसी जॉब करते हैं। देखो अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो भाई आपको ना मैक्सिमम loan मिल जाता है, पर अगर आप मान लो सेल्फ एम्प्लॉय हैं तो भी आपको मैक्सिमम loan मिल जाएगा, वो मैं तरीका बताऊंगा। स्टूडेंट है छोटा loan मिलेगा, हाउस वाइफ है तो भी छोटा loan मिलेगा, ठीक है। तो मैं सेल्फ एम्प्लॉय पर क्लिक करूंगा। अब what is your employment type, आपका जो एम्प्लॉयमेंट टाइप है, आपका जो रोजगार है वो किस प्रकार का है, ठीक है, वो यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है। जैसे क्या आप रेगुलर एम्प्लॉय हैं, कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय हैं, फ्रीलांसर फ्रीलांसर हैं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पर आप ना रेगुलर एम्प्लॉय पर क्लिक करें। भाई देखो आपको पता है जो लोग रेगुलर काम करते हैं, कोई भी काम करते हैं रेगुलर, तो उनके पास इनकम आती है। अगर आप यहाँ पर रेगुलर टाइप रेगुलर को सिलेक्ट नहीं करेंगे, नीचे वाले दो ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे, तो भाई loan देने वाली कंपनी कहेगी कि आज काम करता है कल नहीं करता, परसों करता है तरसों नहीं करता, भाई इसको एक काम करो हज़ार दो हज़ार रुपये का loan दो। तो भाई ये कुछ गलती है जो आप लोग करते हो, तो ऐसे में आपको हमेशा रेगुलर ही करना है। उसके बाद है how long have you been working, आप कितने साल से काम कर रहे हो, कितने समय से काम कर रहे हो। तो देखो आपको ना यहाँ पर कम से कम तीन से पाँच के आसपास जो है सेलेक्ट करना ही चाहिए। उसके बाद है कि what is the name of your company और शॉप, ठीक है, आपका अपना कोई काम है तो भाई उस दुकान का नाम बता दें, आप कुछ भी काम करते हैं उसका नाम बता दें, आप कहीं पर नौकरी करते हैं अपनी कंपनी का नाम बता दें। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, मैंने यूट्यूब यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे हमें एक चीज़ और देखने को मिलेगा कि भाई आप किस क्षेत्र या उद्योग में काम करते हैं, in what field industry do you work, कैसा काम है जो आप करते हो। भाई फूड खाने का काम है, मैन्युफैक्चर कुछ सामान को मैन्युफैक्चर करते हो, कार रिक्शा ट्रांसपोर्ट वगैरह चलाते हो, बैंकिंग या फाइनेंस में हो, फर्म में हो, आईटी हो, आईटी में, कंस्ट्रक्शन में, education, railway, market, textile, e commerce, tour, government, बहुत सारे ऑप्शन है। आप इसमें से कौन सा काम करते हो, किस तरीके का काम है आपका, तो आप जिस तरीके का भी काम करते हो ना उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद है कि what is your job, आपकी जो जॉब है, आपकी जो नौकरी है, ठीक है, वो किस प्रकार की है, ठीक है। जैसे कि आप बैंक में है, कलेक्शन एजेंट है, मैनेजर है, प्रोफेशनल है, सेल्स एंड मार्केटिंग एजेंट है या अदर है, आप किस कैटेगरी में आते हैं। तो भाई जो भी आपकी कैटेगरी है ना वो यहाँ पर आप दोस्तों सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम यहाँ पर अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखो सबसे बड़ा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर है कि how much in your average monthly income, आप महीने में कितना पैसा कमा लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हो मैंने डाल रखी है सिक्सटी फाइव थाउजेंड, पैंसठ हज़ार रुपये। आप सोच रहे होंगे यार पैंसठ हज़ार रुपये तो हम कमाते ही नहीं हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस ऐप पर ना आपकी जो इनकम है उसको वेरीफाई नहीं किया जाता है, इनकम वेरीफाई नहीं होती। आप यहाँ पर दस हज़ार बता दो, पाँच हज़ार बता दो, पंद्रह हज़ार बताओ, बीस हज़ार बताओ, जितनी आप बताओगे उतनी ये मान लेते हैं, ठीक है। इनको विश्वास है कि भाई इतना आप पैसा कमाते होंगे। तो भाई आप ना यहाँ पर मैं आपको बता दूँ बीस हज़ार से कम तो डालना ही मत। अगर आप बीस हज़ार से कम डालोगे तो आपको मिल भी सकती है, नहीं मिल सकती है, ठीक है। आ, तो आप कोशिश करें जब हमारा यहाँ पर इनकम का वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है तो आप ठीक ठाक बता दें, अपने परिवार की हाउस होल्ड इनकम बता दें, आपका पूरा परिवार में जितने पैसे कमाते हैं वो कितने कमाते हैं। तो भाई मैं यहाँ पर कमाता हूँ लगभग पैंसठ से सत्तर हज़ार रुपये मैंने यहाँ पर डाल दिए। उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आई डिक्लेयर, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आप देखेंगे हमारी जो प्रोफाइल है वो पचहत्तर परसेंट हो चुकी है। अब यहाँ पर है कि what do you receive your monthly income, आपको महीने की किस तारीख को, ठीक है, इनकम मिलती है, पैसा मिलता है, सैलरी मिलती है, उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद है कि how do you receive your income, आपकी जो इनकम है, जो आपको पैसा मिलता है वो कहाँ पर आता है, बैंक अकाउंट में आता है, चेक से आता है या कैश से आता है। तो यहाँ पर ना लोग बहुत बड़ी मिस्टेक कर देते हैं, और मिस्टेक ये है दोस्तों कि यहाँ पर ना वो कैश या चेक वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। मैं आपको बता दूँ, अगर आपको किसी भी loan app से loan लेना है ना और बड़ा loan लेना चाहते हैं तो हमेशा दोस्तों आप ध्यान रखें, आपको ना बैंक अकाउंट ही सेलेक्ट करना है। जहाँ पर आप गारंटी देखेंगे loan मिल जाएगा। हमने कितने loan के लिए अप्लाई किया, बीस हज़ार के लिए, पूरे बीस हज़ार रुपये का loan मिलेगा, क्योंकि हम यहाँ पर कोई मिस्टेक नहीं कर रहे हैं। मैं बैंक अकाउंट सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद हमसे पूछा जाता है कि आप कौन सी भाषा पसंद करते हैं, तो जो भी आपकी भाषा है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब उसके बाद एक और, एक और इम्पोर्टेंट बात जो कोई नहीं बताता, यहाँ पर है कि how you experience loan before, भाई आज से पहले आपने loan लिया है तो देखो अगर loan लिया है तो आप इस वाले को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद है कि yes but I don't know much about your product, उसके बाद पूछ रहे हैं कि loan तो लिया है पर भी आपके बारे में हम नहीं जानते हैं, तो भाई इसको भी आप क्लिक नहीं करें। उसके बाद देखो मैं आपको बता दूं, आप ना नीचे वाले तीनों ऑप्शन को छोड़ दें।
अगर आप कहीं से loan ले रहे हैं, अगर आप पहले वाले को सिलेक्ट करेंगे तो इसका मतलब है कि हाँ भाई आपने loan लिया है और आप सही सही से जानते हैं। तो इसका मतलब है ये loan कंपनी कहे सोचेगी कि यार ये बंदा परफेक्ट है, इसने पहले भी loan लिया है, loan को रीपेमेंट कर दिया है, कोई इशू नहीं आया होने का, तभी तो इसका सिविल वगैरह ठीक है। तो ऐसे में आपको इंस्टेंट अप्रूवल मिलेगा और मैक्सिमम loan मिलेगा। तो पहले वाले को हमेशा ही पहले वाले को सिलेक्ट करके चलें। अब दोस्तों उसके बाद आपके सामने आता है what is your email address, आपका ईमेल एड्रेस क्या है। आपको नीचे देखने को मिलेगा वेरीफाई विद ऑफर ईमेल, यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी डाल देंगे। उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे, आपकी जीमेल आईडी पर, ठीक है, एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालकर वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो जीमेल आईडी है दोस्तों वेरीफाई हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब उसके बाद दोस्तों आपको देखने को मिलेगा एक ऑप्शन लास्ट में है कि इवेल्यूट माई loan, मतलब अगर अब आपको loan लेना है तो इवेल्यूट माई loan पर क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे तो दोस्तों उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देखेंगे आपको देखने को मिलेगा शेयर योर सेल्फी, ठीक है, मतलब आप loan लेने के लिए हमें अपनी एक सेल्फी देनी है। सी डिटेल पर क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे हमारे सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर हमसे बताया जा रहा है कि देखो एक सेल्फी लेने के लिए ना डू नॉट वियर मास्क, आपने कोई भी मास्क नहीं पहना होना चाहिए। Do not wear sun glasses, आपके जो चेहरे पर सन ग्लास यानी कि चश्मा नहीं होना चाहिए। और जहां पर आप इस सेल्फी को लेंगे वहां पर जो है लाइट ठीक ठाक होनी चाहिए, आपकी जो सेल्फी है वो क्लियर आनी चाहिए। उसके बाद देखने को मिलेगा I agree to all, इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद टेक अ सेल्फी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी एक सेल्फी लेनी है एंड कैप्चर पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो सेल्फी है वो इस तरीके से सबमिट हो जाएगी और आपकी जो एप्लीकेशन है वो फिर से प्रोसेस में पहुंच जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे अब उसके बाद हमें मिला है कि भाई यहाँ पर हम जो है बीस हज़ार रुपये के loan के लिए अप्रूव हुए हैं। बीस हज़ार रुपये ही loan हमने अप्लाई किया था, बीस हज़ार रुपये हमें मिल रहे हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। फिर सी डिटेल पर क्लिक करेंगे और सी डिटेल पर क्लिक करने के बाद इस loan की जो डिटेल्स है उसको हम देख लेंगे। जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे your loan is approved receive now, ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे राइट का निशान है, बीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं। कहाँ से मिल रहे हैं? विपरीति कैपिटल नाम से। तो ये विपरीति कैपिटल एनबीएफसी है जो कि हमें loan प्रोवाइड कर रही है। और यहाँ पर एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रिंसिपल अमाउंट। दोस्तों ये जो बीस हज़ार रुपये हमें मिल रहे हैं ना, इस loan को लेने के लिए टोटल जो हमें, ठीक है, ये loan हमारे नाम पर चढ़ेगा वो होगा इक्कीस हज़ार पाँच सौ तेईस रुपये। क्यों? क्योंकि बीस हज़ार रुपये का जो loan है पूरे के पूरे बीस हज़ार हमारे बैंक में जाएंगे। पर इस पर दोस्तों आप देखेंगे इस पर जो है ना अन अप फ्रंट फीस यानी कि प्रोसेसिंग फीस पड़ रही है पंद्रह सौ तेईस रुपये। ये पंद्रह सौ तेईस भी इसमें जोड़ दिए और हमारे नाम पर जो loan कर दिया वो इक्कीस सौ इक्कीस हज़ार पाँच सौ तेईस रुपये का कर दिया। यहाँ पर बताया गया है कि आपकी तीन ई एम आई जाएंगी, एक होगी सात हज़ार सात सौ इक्यासी की, दूसरी सात हज़ार सात सौ इक्यासी की और तीसरी होगी सात हज़ार आठ सौ एक रुपये की। और ये जो loan है हमें इकतीस इकतीस दिन के हिसाब से मिल रहा है, यानी कि तीन महीने के लिए। अब सब कुछ देखने के बाद दोस्तों अगर हमें ये loan लेना है तो यहाँ पर इस बॉक्स में टिक लगाएंगे, एक्सेप्ट this offer पर क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे हमारे सामने दोस्तों हमारा जो है वो बैंक अकाउंट की डिटेल आ जाएगी। अब दोस्तों देखो मेरी अकाउंट की डिटेल यहाँ पर आ चुकी है क्योंकि मैं यहाँ पर एक बार पहले भी अपने बैंक को ऐड कर चुका हूँ। अगर आप ऐड नहीं करें हैं, पहली बार loan ले रहे हैं, तो यहाँ पर ये ब्लैंक आएगा, खाली आएगा। यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है, अपना अकाउंट नंबर डालना है, फिर I F S C code डालेंगे, रिसीव मनी पर क्लिक करेंगे। जैसे आप रिसीव मनी पर क्लिक करेंगे दोस्तों, वैसे ही प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पर आप देखेंगे आपको देखने को मिलेगा आरबीआई द्वारा अप्रूव्ड एनबीएफसी से, ठीक है, पैसे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए हैं और बीस हज़ार रुपये भेज दिए गए हैं। ये किसी भी समय आपके बैंक अकाउंट में जाएंगे। उसके बाद इस एनबीएफसी की तरफ से आपके पास मैसेज आएगा कि भाई इक्कीस हज़ार पाँच सौ तेईस रुपये का जो loan है वो आपका अप्रूव हुआ है और ये पंद्रह से लेकर बीस मिनट के अंदर, ठीक है, ये जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरा बैंक का स्टेटमेंट है, पंजाब नेशनल बैंक का। बीस हज़ार रुपये हमारे बैंक अकाउंट में आ गए थे पूरे बीस मिनट के बाद। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है इस ऐप पर आकर instant personal loan ले सकते हैं और जो मैंने आपको तरीका बताया है उस तरीके को आपको अप्लाई करना है, उस तरीके से ही आप loan के लिए अप्लाई करेंगे तो गारंटी आपको loan मिलेगा। और उस तरीके को आप अप्लाई नहीं करेंगे, आप अपनी मनमर्जी से loan के लिए अप्लाई करेंगे तो loan मिल भी गया तो छोटा मोटा loan मिलेगा। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।